नमस्ते दोस्तों। दोस्तों प्रस्तुत है झूठा सच में देश का भविष्य का भाग नंबर सत्रह। सन उन्नीस सौ सैंतालीस के आरंभ में लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के नए चुनाव होने वाले थे। कांग्रेसी सरकार जनता का विश्वास पाने के लिए चुनाव से एक वर्ष पूर्व सन छियालीस के आरंभ में ही अपनी दूसरी विशाल आर्थिक योजना लागू कर देना चाहती थी। राजनैतिक नेता भी अपनी सीमित दृष्टि से आगे नहीं देख पाते। जनता हाथी के शरीर से कहीं बड़ा समुदाय है। राजनैतिक नेता जनता के जिस अंग के संपर्क में आते हैं, उसी अंग को संपूर्ण जनता का रूप मान लेते हैं। यही बात दूसरी राष्ट्रीय पंचवर्षीय योजना के संबंध में भी थी। कांग्रेस के प्रधान और कांग्रेसी सरकार के प्रधानमंत्री और उनके समर्थक नेता राष्ट्रीय साधनों से राष्ट्रीय नियंत्रण में देश का औद्योगिक विकास करने की नीति और योजना द्वारा जनता का विश्वास और समर्थन पाने की आशा में थे। अनेक प्रभावशाली कांग्रेसी नेता योजना के इसी रूप के कारण जनता के विमुख हो जाने की आशंका में थे। कांग्रेस के प्रधानमंत्री कांग्रेस के प्रकाशनों द्वारा जनता को सांत्वना दे रहे थे कि कांग्रेस को सोशलिस्टिक पॉलिसी, समाजवादी ढंग की नीति के प्रस्तावों का लक्ष्य पश्चिम का समाजवाद नहीं है। उसका प्रयोजन स्वतंत्र निजी व्यवसाय की नीति को सोशलिस्ट टोटेलिटेरियनिज्म, समाजवादी समुच्चय के भय से बचाना है। देश के प्रमुख समाचार पत्र बड़े बड़े व्यवसायियों की संपत्ति थे। ऐसे अधिकांश पत्र राष्ट्रीय साधनों द्वारा राष्ट्रीय नियंत्रण में औद्योगिक विकास को राष्ट्रहित के लिए घातक बता रहे थे। उस सनसनी में एक छोटी सी घटना हो गई थी। सन सैंतालीस में कांग्रेस सरकार ने अंग्रेज सरकार से शासन का अधिकार लिया था। उस समय ब्रिटिश साम्राज्यशाही सरकार के भारतीय प्रधान सेनापति के लिए बनाई गई महलनुमा इमारत फ्लैग स्टाफ हाउस को कांग्रेसी सरकार के प्रधानमंत्री का निवास स्थान निश्चित कर दिया गया था। कांग्रेसी प्रधानमंत्री अपने आप को गरीब जनता का प्रतिनिधि समझते थे। उन्हें महलनुमा इमारत में रहना असंगत आडंबर जान पड़ता था। उनका सुझाव था कि भारत के प्रधानमंत्री के लिए ब्रिटिश साम्राज्य के प्रधानमंत्री के मकान की ही भांति साधारण और सादा मकान होना चाहिए। सरकार के सार्वजनिक निर्माण विभाग ने प्रधानमंत्री के योग्य साधारण और सादा मकान का खर्चा चार लाख रुपए कटता था। प्रधानमंत्री इतना खर्च सुनकर घबरा गए। उन्होंने कह दिया, ऐसा मकान वे निजी प्रबंध में लाख सवा लाख रुपए में बनवा सकते थे। उन्हें नए साधारण और सादा मकान का प्रस्ताव स्थगित कर देना पड़ा था।
मितव्ययिता के विचार से महलनुमा मकान में ही रहना स्वीकार कर लिया था। राष्ट्रीय नियंत्रण में उद्योगों के विकास के विरोधियों ने इस उदाहरण को अपने पक्ष में बहुत बड़ा तर्क बना लिया था। प्रधानमंत्री और योजना तैयार करने वाले लोग इस उदाहरण से यह मान लेने के लिए तैयार नहीं थे कि राष्ट्रीय नियंत्रण में अपव्यय के कारण उद्योगों और व्यवसायों की असफलता निश्चित थी। वे इस उदाहरण को सरकारी व्यवस्था में अंग्रेजी शासन की विरासत में पाई धांधली और अपव्यय का प्रमाण समझते थे। इस समाचार से सर्वसाधारण में धांधली के विरुद्ध प्राय चलती रहने वाली चर्चा में गर्मी आ गई थी। तारा के परिचित और पड़ोसी जानते थे कि तारा रिश्वत नहीं लेती थी, इसलिए उसके सामने रिश्वत और धांधली की चर्चा और आलोचना निर्भय की जा सकती थी। तारा जानती थी लोग रिश्वत स्वीकार करने वाले अफसरों के सामने ऐसी चर्चा नहीं करते। यह भी जानती थी कि उसके कुछ न लेने से लोग उससे विशेष सहायता भी नहीं पा सकते थे, इसलिए उसकी गणना भले अफसरों में नहीं थी। लोगों को तो इसी में सुविधा थी कि उन्हें अवसर मिले। अफसर भी दीक्षा के तौर पर पाँच सौ हजार पुरस्कार ले लें, दोनों का भला हो। धांधली और रिश्वत की रोकथाम के लिए काफ़ी शोर और पुकार थी, परंतु केवल सतह पर। रिश्वत लेने वालों और देने वालों को भी लाभ था। हानि केवल सरकार या सार्वजनिक हित की थी। समझदारों की नज़र में वह चिंता पराई बला थी। उसे कौन गले सहेड़ता? रतन रिश्वत देता था और रिश्वत लेने वालों को गाली भी देता था। तारा को यह अच्छा नहीं लगता था। रतन उसके सामने स्पष्ट कह देता था, ट्रैफिक पुलिस को साल का 500 फीट ट्रक और रुपया महीना की चौराहा रिश्वत न दी जाए तो ट्रक चल ही नहीं सकते। कभी ओवरलोड कहकर या स्पीड ज़्यादा बताकर, कभी लाइसेंस चेक करने के बहाने सड़क पर रोक लेंगे। उन्हें तो हाथ से इशारा भर कर देना है। तफ्तीश के लिए कोतवाली आओ, दिन भर उसी में डूब जाएगा, चालीस पचास का नुकसान हो जाएगा। ट्रक वाले तो रोज़ अदालत में ही खड़े रहा करें। ऐसे नुकसान की मार कौन सह सकता है? हम तो मजबूरी में अपना पेट काट कर देते हैं, हम नाजायज़ फ़ायदा क्या उठा लेते हैं। इस प्रसंग पर तारा को रतन से सहानुभूति नहीं थी। कह देती, नाजायज़ फ़ायदा क्यों नहीं उठाते? जहाँ चाहते हो भरे बाजार में ट्रक खड़ा कर देते हो, रास्ता रोक देते हो, मुनासिब से अधिक बोझ लादते हो, उस कारण कितने एक्सीडेंट होते हैं, लोग रास्ता न पाकर कितने परेशान होते हैं। तुम्हारे दूसरे भाई सामान लादने उतारने के लिए पूरे फुटपाथ घेर कर जगह को अपनी ज़िम्मेदारी बना लेते हैं। मैंने लोगों को अपनी आँखों उलझ उलझ कर गिरते देखा है, तुम्हें उसका कोई ख्याल नहीं?
माथुर का असंतोष शासन की नीति और शैथिल्य के प्रति बढ़ता ही जा रहा था। वह कह बैठता, शक्ति और अवसर हाथ में होने पर अनुचित लाभ न उठाने वाले मुझे तो केवल अपवाद रूप ही दिखते हैं। लोगों को कांस्टेबलों, चपरासियों और बाबुओं का रिश्वत लेना दिखाई दे जाता है। मैं पूछता हूँ, शासन में चोटी से लेकर पाँव के अंगूठे तक कौन अनुचित लाभ नहीं उठा रहा है? रिश्वत लेकर आदमी अपने बाल बच्चे और कुनबे को ही तो पालेगा। मुझे बता दो, शासन संभाले लोगों में से किसका कुनबा नहीं पल रहा है? सरकारी नौकर उदाहरण देखकर ही तो चलेंगे। अफसरों के लिए भेंट उपहार न लेने के कानून बना दिए हैं। अफसर ऐसे भोले नहीं हैं कि कानून के हाथों से बचकर रिश्वत न ले सकें। मरण तो सर्वसाधारण का है, टैक्स पर टैक्स और महंगाई। सरकारी रिपोर्टों में उत्पादन बढ़ता है और बाजारों में महंगाई बढ़ती है। हमें तो योजनाओं से कुछ बनता दिखाई नहीं देता। जनता का अरबों रुपया करोड़पतियों और सरकारी अफसरों की जेबों में चला जाता है। भाखड़ा नंगल जाकर तमाशा देख लो। जनता के खर्च पर इतना सीमेंट खरीदा गया है कि भाखड़ा के पचास साठ मील चारों ओर सब मकान सीमेंट के बन गए हैं। सीमेंट फैक्ट्रियों की चांदी है, ठेकेदारों की चांदी है, सरकारी अफसरों की चांदी है, बर्बादी टैक्स देने वालों की है। सीमेंट की जगह रेत भरी जा रही है, चवन्नी की जगह रुपए का एस्टीमेट बनता है, फिर उस चवन्नी में से भी तीन आने खा जाना चाहते हैं। सीमेंट की जगह रेत से बनाए गए बांध टूटेंगे तो नुकसान किसका होगा? उस नुकसान को इंजीनियर पूरा करेंगे ना ठेकेदार। नरोत्तम वर्क्स मैनेजर बनकर शीतलपुर शस्त्रों के कारखाने में चला गया था। दिल्ली आने पर तारा से अवश्य मिलता था। फैक्ट्री में वह चारों ओर शैथिल्य और धांधली पर पर्दा डाले रहने के प्रयत्न देखकर बहुत खिन्न रहता था। उसे जान पड़ रहा था कि ईमानदारी के रास्ते पर चल सकने के लिए पिता के व्यवसाय से असहयोग करना केवल मृग मरीचिका थी। ऐसी चर्चा में उपस्थित रहने पर वह एक बार कह बैठा था, ईमानदार है कौन? क्या कानून बनाने वाले विधानसभा के मेंबर ईमानदार हैं? जेब का पंद्रह बीस पच्चीस हजार रुपया खर्च करके यह लोग देश सेवा करने के लिए ही चुनाव लड़ते हैं। हमारे मामा अपने गांव के एक एमएलए की बात सुनाते हैं। आंदोलन में जेल जरूर गए थे। चौदह बीघे जमीन और छोटा पुराना गिरा हुआ मकान था। लखनऊ में ट्यूबवेल लगाने की दरख्वास्त देकर पाँच हजार सरकारी कर्ज ले आए थे, या कहिए कांग्रेस कमेटी ने दिला दिया। धरती मकान मामा के यहाँ रेहन रखकर पाँच हजार और कर्ज लिया।
कांग्रेस टिकट पर इलेक्शन लड़ गए। अब साढ़े तीन साल में दो मकान पक्के खड़े कर लिए हैं और साठ बीघे खेतों के मालिक हैं। थानेदार से आठ आने का हिस्सा है। सरकार के यहाँ से कुछ करवा देने की एजेंसी चला रहे हैं। मामा के यहाँ संदेश भिजवा देते हैं, लाला एक कनस्तर घी भिजवा देना। मामा दाम मांगने के बजाय जयराम जी कहकर ही रह जाते हैं कि समय पड़ने पर वही काम आएंगे। तारा को इस प्रकार की शिकायतों से बहुत खीज उठती थी, परंतु स्वयं उसके मकान के नीचे दुकानों के सामने वही हाल था। फर्नीचर वाले, रेस्तरां वाले दुकान के सामने की जगह रोके रहते। जनरल स्टोर्स वाले भी दो दो अलमारियां बाहर रखकर शो बढ़ा लेते। यातायात पुलिस सार्वजनिक स्थान का दो दो चार चार रुपया किराया लेकर जेब में डाल लेती थी। पड़ोस के लोगों को बहुत परेशानी होती थी। तलवार साहब और तारा को गाड़ी लाने निकालने में परेशानी होती थी। भुन भुनाते सब रहते थे, पर प्रकट विरोध कोई नहीं करता था। पड़ोसियों से झगड़ा कौन मोल लेता। तारा भी खींच कर चुप रह जाती थी। सोचती थी, जब लोग आवाज़ उठाने तक को तैयार नहीं तो सरकार ही क्या करे। तारा ने यह बात एक बार मर्सी के इसी प्रकार की शिकायतें करने पर कह दी थी। मर्सी बिगड़ उठी थी। हाँ, तुम्हें अब सरकार में दोष क्यों दिखाई देगा? नमक की खान में जो चला जाता है नमक हो जाता है। गिल भी बैठा था। उसने दूसरी तरह बात की। अपने कष्ट और धांधली के प्रति आवाज़ उठाने का साहस लोगों में न रहे तो यह सुव्यवस्था और सुशासन का सूचक तो नहीं है। तारा ने मर्सी को कुछ उत्तर नहीं दिया, परंतु गिल से कहा, लोग यदि अनुचित लाभ के अवसर के लिए अव्यवस्था और धांधली को स्वीकार करते जा रहे हैं तो दोष किसका है? डॉक्टर नाथ स्वतंत्र उद्योगों और व्यवसाय के तरीकों से काफ़ी परिचित था। यह भी जानता था कि स्वतंत्र और निजी क्षेत्र के उद्योगपति और व्यवसायी अतिरिक्त आयकर से बचने के लिए उत्पादन और व्यवस्था का व्यय कल्पित संस्थाओं में बढ़ाकर लाभ का अंश कम दिखाने का यत्न करते हैं। उसके विचार में कोई कारण नहीं था कि राष्ट्रीय नियंत्रण में उत्पादन देश के लिए अधिक सुलभ और सस्ता ना हो और उससे भावी विकास के लिए पूंजी ना निकले। कालीचरण कौल लाहौर में डॉक्टर पर श्रद्धा रखने वाले विद्यार्थियों में से था। अब भी डॉक्टर के यहाँ आता जाता रहता था। एमए पास करके भी वह विभाजन के समय तक नौकरी की दृष्टि से बेकार था। लाहौर में मकानों के किरायों पर निर्वाह कर रहा था। विभाजन के पश्चात जीविका का अवलंब ढूंढना आवश्यक हो गया था। सन सैंतालीस में वह आईएएस में ले लिया गया था। उसे आयकर विभाग में नौकरी मिल गई थी। नौकरी करते करते उसने चार्टर्ड ऑडिटर की परीक्षा पास कर ली थी।
उसने नौकरी छोड़कर लाइसेंस ले लिया और चार्टर्ड ऑडिटर का दफ्तर बना लिया था। वह आयकर की अदालतों में वकालत करने लगा था। कोल आयकर विभाग में अफसर रह चुका था। उसके अनुभव का बहुत मूल्य था। उसके दफ्तर में एक अकाउंटेंट और पाँच क्लर्क थे। उसका काम था व्यापार के लेखों को परख कर सही होने की तस्दीक करना। लाइसेंस के आधार पर उसके दफ्तर से परखा हुआ हिसाब अदालतों को कानूनी तौर पर स्वीकार करना पड़ता था। कोल को उद्योग धंधों पर राष्ट्रीय नियंत्रण का विरोध करने वालों के तर्कों की पोल खोलने का बहुत उत्साह था। बेधड़क कह देता था, मैं इन लोगों का तीन चार लाख न बचाऊं तो ये मुझे तीन चार हजार क्यों दें? मेरा पेशा कानूनी है, मेरे पास लाइसेंस है, वह नाम लेकर बताता था। सलाह लेते रहने के लिए रिटायर्ड इनकम टैक्स कमिश्नरों को पैंतीस चालीस हजार रुपया सालाना पर नौकर रखे हुए हैं। अपने लाभ छिपाकर हिसाब बनाने के लिए साल में तीन चार लाख खर्च कर देते हैं। वे कितना कर बचाते होंगे? यह सब कानून से और सीनाजोरी से होता है। उत्पादन के राष्ट्रीय नियंत्रण में इस प्रकार के अवसर तो नहीं रहेंगे। माथुर या गिल डॉक्टर नाथ के सामने ही आपत्ति कर देते, तब नियंत्रण और उत्पादन करने वाले अफसर खाएँगे। क्यों, कैसे खाएँगे? कोल विरोध करता। जब व्यक्तिगत पूंजी से लाभ उठाने का अवसर न हो और आपको अपनी जमा पूंजी के लिए हिसाब देना पड़े तो चोरी करके दिखाइएगा कहाँ? हलवाई की दुकान पर काम करने वाला चुरा कर मिठाई खाएगा तो कितनी खा लेगा? गिल ने सुझाया, तुम तो पूरी समाजवादी व्यवस्था की कल्पना कर रहे हो। कांग्रेस के मंत्री आश्वासन दे रहे हैं कि सोशलिस्टिक पॉलिसी देश को टोटलिटेरियन नीति से बचाने के लिए है। वे जो कहें, यदि राष्ट्रीय शक्ति और साधनों से देश का औद्योगिक विकास करना है तो उत्पादन के साधनों का राष्ट्रीयकरण करना ही होगा, नहीं तो इनकी योजनाएँ चल नहीं पाएँगी। ऐसे अवसरों पर तारा एक ही बात सोचती थी, लोग भविष्य में विश्वास क्यों नहीं कर सकते? क्यों सदा पहले विफलता की ही बात सोचते हैं? राष्ट्रीय नियंत्रण में उत्पादन देश के लिए अधिक लाभकर होना चाहिए, इस बात को डॉक्टर सालिस और नाथ सबसे अधिक समझते थे। परंतु उनकी अपनी धारणा और विश्वास ही पर्याप्त नहीं था। उस नीति को शासन द्वारा व्यवहार योग्य बना सकने के लिए स्पष्ट कार्यक्रम और आंकड़े आवश्यक थे। डॉक्टर नाथ का सेक्शन ऐसे आंकड़े और विवरण तैयार कर रहा था। उसके दफ्तर को निरंतर दूसरे सरकारी दफ्तरों के संपर्क में रहना आवश्यक था। इसी कारण पिछले वर्ष से उसका दफ्तर गर्मियों में पहाड़ पर नहीं गया। प्रधानमंत्री प्रतिवर्ष गर्मियों में दफ्तरों और अफसरों की पहाड़ यात्रा के अंग्रेजी रिवाज को पसंद भी नहीं करते थे।
चड्ढा इस विषय में अपनी खोज और एकत्र किए हुए आंकड़ों को अधिक प्रमाणिक समझता था। उसने डॉक्टर नाथ की सहायता के लिए ये सब सामग्री 15 जुलाई संध्या तक दे देने का आश्वासन दिया था। चड्ढा ने इस काम में अपने कई साथियों को लगा लिया था। तारा गणित अच्छा जानती थी। चड्ढा उससे भी सहायता ले रहा था। उसने भी कई आधी रातें पंखे के नीचे बैठ बैठ कर काम किया था। तारा ने उन लोगों को डॉक्टर के यहाँ पहुँचा देने का आश्वासन दिया हुआ था। चड्ढा उस संध्या नरोत्तम की गाड़ी में चला गया था। तारा गिल और कनक को लेकर गई थी। वे लोग डॉक्टर के यहाँ पहुँचे तो वह घर पर नहीं था। लगभग एक घंटे प्रतीक्षा के बाद आया। डॉक्टर ने विलंब के लिए क्षमा मांगी। अजीब मुसीबत में फंस गया था। उस दिन दोपहर बाद दिल्ली में प्रधानमंत्री ने भारतीय मानव विज्ञान परिषद का उद्घाटन किया था। डॉक्टर नाथ भी निमंत्रित था। डॉक्टर सालिश का नाम संयोजकों में था। उसने नाथ से आने के लिए अनुरोध किया था। डॉक्टर नाथ खिन्नता से बोला, जरा सोचिए, स्वागत समिति के अध्यक्ष ने प्रधानमंत्री के परिषद का उद्घाटन करने का अनुरोध किया तो उन्हें हमारे वैज्ञानिक प्रधानमंत्री कहकर संबोधन किया। प्रधानमंत्री जनसंख्या की बढ़ती और खाद्यान्न की समस्या पर प्रकाश डालने लगे तो सवा घंटे तक बोलते रहे। जैसी उनकी आदत है, हर एक बात को तीन बार कहते थे। वे जो कुछ कहे जा रहे थे, निगल लेना कठिन था। विषय को समझे बिना उस पर कहने की ज़रूरत ही क्या थी। डॉक्टर सालिश को भी कुछ बोलने के लिए कहा गया तो डॉक्टर कहे बिना न रह सका। प्रधानमंत्री ने जनसंख्या और खाद्यान्न के संबंध में जो विचार प्रकट किए हैं, उनके आधार पर राष्ट्रीय कार्यक्रम बना लेना दुस्साहस होगा। यह विचार नए समझे जा सकते हैं, पर वैज्ञानिक मान्यताओं के अनुकूल नहीं है। प्रधानमंत्री बिगड़ कर बोले, आप लोग अपने विषयों के इतने अधिक विशेषज्ञ हो गए हैं कि बिल्कुल यांत्रिक ढंग से सोचने लगे हैं। विज्ञान को व्यवहारिकता और व्यापक जीवन की कसौटी पर रखना चाहिए। चड्ढा कनपटी पर हाथ रखे बहुत एकाग्रता से सुन रहा था। उसने आंखें झपकाकर पूछ लिया, प्रधानमंत्री की बात का मतलब क्या हुआ? उन्हें तो वैज्ञानिक विवेचना की गोष्ठी का उद्घाटन स्वीकार ही नहीं करना चाहिए था। पर लोग ही उनसे अनुरोध करते हैं, तारा ने कहा। गिल बोल उठा, लोग जानते हैं कि प्रधानमंत्री ऐसे सम्मान से फूल उठते हैं, इसलिए वे अनुरोध करते हैं। वह डॉक्टर की ओर घूम गया। डॉक्टर साहब, प्रधानमंत्री अपने आप को सचमुच वैज्ञानिक समझते हैं। उन्हें वैज्ञानिक कहकर संबोधित किया गया तो उन्होंने आपत्ति नहीं की।
डॉक्टर के उत्तर से पहले ही तारा बोल पड़ी, दिल्ली यूनिवर्सिटी ने प्रधानमंत्री को डॉक्टर ऑफ साइंस की उपाधि दी है। इसमें प्रधानमंत्री का क्या दोष है? प्रधानमंत्री स्वयं नहीं जानते कि वे राजनीतिज्ञ हैं, वैज्ञानिक नहीं, कनक बोली। ऐसे डिग्री स्वीकार करना तो खुशामद को प्रोत्साहन देना है। प्रधानमंत्री की आंखों में खुशामद के घी की सलाई लगा दीजिए, उन्हें कुछ दिखाई नहीं देगा। उन्हें जो कुछ आप कहेंगे उसी पर विश्वास करना होगा, गिल ने सुझाया। मैं जब लखनऊ में था, यदि सुबह मेहतर न आए, हमारी गली की सफाई न हो तो समझ लेते थे कि दिल्ली से प्रधानमंत्री आए होंगे। उस दिन सब मेहतर प्रधानमंत्री के स्वागत में सड़क बुहारने के लिए बुला लिए जाते थे। प्रधानमंत्री को सड़क साफ दिखाई देनी चाहिए, जनता चाहे दुर्गंध में सड़ती रहे। नौकरशाही का तो गुरु मंत्र यही है, अपने से ऊपर का अफसर संतुष्ट रहना चाहिए। कनक बोल पड़ी, सरकारी अफसर को तो रिपोर्ट और फाइल पूरी रखने से मतलब है। यदि राष्ट्रीय उत्पादन का काम इसी ढंग पर चला तो? चड्ढा गहरी चिंता से बोला, उत्पादन की व्याख्या में मजदूरों का प्रतिनिधित्व हुए बिना? एक सेकंड, डॉक्टर ने अपनी बात कह सकने का संकेत किया। उसे बोल पाने का अवसर ही नहीं मिल रहा था। उसने भूप सिंह को बुलाकर चाय के लिए कह दिया और बताया, मैं चाय लिए वहाँ ठहरता तो और विलंब हो जाता। मैं बनवाती हूँ। तारा भूप सिंह के साथ भीतर चली गई। तारा बैठक के साथ कमरे में बिजली की केतली लगाए भूप सिंह की सहायता से चाय बना रही थी तो नरोत्तम का उत्तेजित स्वर सुनाई दे रहा था। समझ गई, शीतलपुर फैक्ट्री का प्रसंग है। नरोत्तम छुट्टी लेकर दिल्ली आया हुआ था। आते ही उसने तारा के सम्मुख उस घटना के संबंध में अपनी खिन्नता प्रकट की थी। मजदूर यूनियनों की धांधली की शिकायत लेकर चड्ढा से भी बहुत झगड़ा था। डॉक्टर नाथ को भी वह बात बता देना चाहता था। उसे दृढ़ विश्वास हो गया था कि उद्योग धंधों की व्यवस्था में मजदूरों को प्रतिनिधित्व देना उत्पादन और राष्ट्रीय हित के लिए बहुत घातक होगा। तारा भूप सिंह के साथ चाय लेकर आई तो नरोत्तम नाथ, गिल और कनक को सुना रहा था। मैंने सुपरिंटेंडेंट को लिख कर दे दिया था कि गरारी में दांत काटने के लिए चकली पर दो बार बाबरी मारने की ज़रूरत नहीं है। सुपरिंटेंडेंट खुद भी यह खूब समझता है। दो बार बाबरी छोड़ देने से लागत घटेगी तो पीस वर्क में मजदूरों की एक घंटे की मजदूरी कटनी चाहिए।
यूनियन ने स्ट्राइक का नोटिस दे दिया। सुपरिंटेंडेंट के पांव कांप गए। वह डरता है उस पर स्थिति संभाल न सकने का लांछन आ जाएगा। मुझसे कहा कि मैं नोटिंग कर दूं कि हमारी मशीनें बाबोरा फैक्ट्री की मशीनों की अपेक्षा पुरानी हैं, उतना साफ काम नहीं करती। दो बार एक्स्ट्रा बाबरी ज़रूरी होती है। मैं इसके लिए तैयार नहीं हुआ। सुपरिंटेंडेंट ने टाइम काटने का ऑर्डर स्थगित करके कॉन्फिडेंशियल नोट में स्ट्राइक की आशंका की बात डायरेक्टर जनरल को लिखकर भेज दी। डायरेक्टर जनरल के यहाँ से फ़ोन पर गोलमोल सुझाव आया, स्ट्राइक नहीं होनी चाहिए, स्थिति का स्पष्टीकरण क्यों नहीं कर दिया जाता? मजदूर ऐसे हर सुधार का विरोध करते हैं जिसमें मजदूरी बचकर लागत घटे। वे कभी तैयार नहीं कि दस मजदूरों का काम आठ कर सकें। बेरोजगारी का डर तो सभी को होता है, गिल ने टोका। उन्हें दूसरी जगह काम की गारंटी होनी चाहिए। गारंटी है, पर वे दूसरी फैक्ट्री में तबादला नहीं चाहते। उनके लिए अपना आराम पहली चीज़ है। आठ घंटे में से चार घंटे चक्कल्लस में काट देंगे। सुपरवाइज़र कुछ नहीं कह सकता, बोले तो पिट जाए। मजदूरों के खिलाफ एक्शन लो तो स्ट्राइक। अफसर जानते हैं स्ट्राइक की स्थिति में सरकार उनका साथ नहीं देगी। स्ट्राइक से सरकार की जनप्रियता की पोल खुल जाती है। इसलिए अफसरों के लिए आवश्यक है कि रिपोर्ट में स्थिति पर लिपापोती करके सब कुछ चुस्त और उचित दिखाते रहें। उन्हें अपनी तनख्वाह से मतलब है, सरकार को संतुष्ट रखना है। पर यह फैक्ट्री के साथ, देश के साथ, जनता के साथ तो धोखा है। मैं इस झगड़े में व्यर्थ फंस गया हूँ। यह तो देश के साथ बहुत बड़ा धोखा है। तुम अखबार में क्यों नहीं देते? कनक ने नरोत्तम से कहा। ऐसा न कर बैठना, नरोत्तम ने चेतावनी दी। यह सरकारी रहस्य है, परंतु आप देख लीजिए कि देश हित का ख्याल न मजदूरों को है, न नौकरशाही को और न मिनिस्ट्री को। मजदूर चाहता है कम से कम काम और अधिक से अधिक मजदूरी। नौकरशाही का काम है अपनी तनख्वाह के लिए मिनिस्ट्री को संतोषजनक रिपोर्ट देते रहना। मिनिस्टरों को दोबारा चुनाव लड़ना है, वे जनता को नाराज कैसे करें? चड्ढा ने बहुत विस्तार से समझाया कि अभी मजदूर अपने आप को शोषित समझकर विरोध का व्यवहार कर रहे हैं। उत्पादन की व्यवस्था में संगठित मजदूरों का प्रतिनिधित्व ही उन्हें उत्पादन के प्रति उत्तरदायी बना सकता है। नरोत्तम मजदूरों का विश्वास करने को तैयार नहीं था। वह कहे जा रहा था, यह कभी नहीं हो सकता। आखिर तुम क्या चाहते हो? क्या यूनियनों को समाप्त किया जा सकता है? डॉक्टर ने उसे टोक कर उत्तर मांगा।
ऐसे प्रजातंत्र में तो नहीं किया जा सकता। डिक्टेटरशिप ही एकमात्र उपाय है, नरोत्तम ने दृढ़ विश्वास प्रकट किया। प्रधानमंत्री को डिक्टेटर बनाना चाहते हो? इस समय तो वही भरोसे लायक है। वह देश को प्रतिगामी मार्ग से भी बचा सकता है। अगर उसे आंखों में घी की सलाई लगाने वालों ने घेर लिया तो? और अभी क्या नहीं घेरे हुए हैं? तारा कई बार घड़ी देख चुकी थी। वह बहस से उब रही थी। ऐसी बातें एक बार नहीं, सैकड़ों बार सुन चुकी थी। बहस ही बहस, सुलझाव कोई नहीं। अवसर देखकर बोल उठी, डॉक्टर साहब, अब आज्ञा दीजिए। तारा ने बेबसी में ऐसा बहुत कुछ सहा था, जिसके कारण उसकी समझ और कल्पना की पहुंच के बाहर थे। उस सब आपबीती को वह केवल अपने प्रति भाग्य की विडंबना ही कह सकती थी। अब सात वर्ष से सफल और संतुष्ट जीवन में उसमें आत्मविश्वास उत्पन्न कर दिया था। उसे अपनी समझ और व्यवहार पर भरोसा हो गया था, परंतु वह फिर अजीब परिस्थितियों में फंसकर बेबस अनुभव कर रही थी। पिछले अगस्त में पूर्णदेई क्वींस रोड पर हनुमान जी के मंदिर से लौटते समय वर्षा से खूब भीगकर सर्दी खा गई थी। तब से उसकी अवस्था बिगड़ती ही गई। मुसीबत और परेशानी अकेली कब आती है? तारा पर भी वही बीत रही थी। मई में रविवार की दोपहर पड़ोसी तलवार का नौकर खेम सिंह तारा के नौकर परसू के साथ आया और बहुत विनय से हाथ पांव जोड़कर तारा के सामने फर्श पर बैठकर बोला, सरकार, एक अरज है। खेम सिंह ने पास पड़ोस के घरेलू नौकरों की ओर से प्रार्थना की, हजूर सरकार, यहाँ आप ही बड़ी अफसर हैं, हुजूर ही इंसाफ कर सकती हैं, आपके ही सामने दरख्वास्त कर सकते हैं, यहाँ हम लोगों की और कौन सुनेगा। हजूर, नई दिल्ली में अफसर लोगों के यहाँ घर के नौकरों को दिन में चार घंटे की छुट्टी मिल रही है, हफ्ते में एक शाम की छुट्टी मिलती है। अम्बासियों राजदूतावासों में एतवार की छुट्टी भी मिलती है। नीचे होटल में नौकरों को भी दोपहर की छुट्टी मिलती है। सरकार, हम लोग भी तो आदमी हैं, हमें भी कभी अपना काम होता है। हजूर, हमें भी रेस्ट का टाइम मिलना चाहिए। तारा ने खेम सिंह की प्रकट विनय में अधिकार की मांग और उसकी प्रार्थना की गंभीरता समझी। अभी बहुत विनय से प्रार्थना कर रहा है, कुछ दिन बाद हड़ताल की धमकी देगा। दिल्ली के घरेलू नौकरों में नई हवा चल पड़ी थी। घरेलू नौकरों के नए तर्ज और उनकी बढ़ती हुई तनख्वाहों से मध्यवित्त सफ़ेद पोश लोग परेशान हो रहे थे। वह स्वयं परसू जैसे मूर्ख छोकरे को अठारह रुपये खाना कपड़ा दे रही थी। परसू की समझ चाहे जितनी मोटी थी, पर इतना ज़रूर समझता था कि वह खेम सिंह से पुराना नौकर था।
खेम सिंह बीस रुपया महीना पा रहा था तो उसे भी बीस मिलने चाहिए थे। जानता था कि दिल्ली में घरेलू नौकर की कमी नहीं थी। जहाँ जाएगा दो रुपया अधिक ही ले सकेगा। अलबत्ता बीबी जी के यहाँ आराम बहुत था। बीमारी में इलाज पर बीबी जी का पैसा खर्च होने से एहसान का ख्याल था, पर उसके लिए दो रुपये महीना का नुकसान कब तक सहता रहता। तारा स्थिति से अपरिचित नहीं थी। सन बावन से पहले उसने स्वयं नौकर नहीं रखा था, परंतु जानती थी कि मर्सी चिम्मो को बारह रुपये और खाना दे रही थी। लाहौर में उसकी गली में डॉक्टर प्रभुदयाल, दीवान चंद और घसीटाराम के यहाँ नौकर रहते थे। उस समय घरेलू नौकरों को तनख्वाह आठ दस न हुई बारह हो जाती होगी। नौकर बिना किसी चूं चां के सुबह मालिकों के जागने से पहले से लेकर रात मालिकों के सो जाने के बाद तक काम करते रहते थे। रेस्ट और छुट्टी के नखरों की आशा घरेलू नौकरों से नहीं की जाती थी। तारा इस परिवर्तन का कारण भी जानती थी। डॉक्टर नाथ के यहाँ पच्चीस और तीस रुपये माहवार पर दो बार नौकर रखे जा चुके थे। काम किसी ने भी ठीक नहीं किया था। भूप सिंह चिढ़कर खेद प्रकट करता था, साले छोटे छोटे लोगों के दिमाग बिगड़ गए हैं। पहले भूख के मारे पहाड़ से भागे चले आते थे, अब वहाँ बीस काम मिलने लगे हैं। जहाँ देखो सरकारी ऑफिस खुलते जा रहे हैं, और कुछ नहीं तो नई सड़कें बन रही हैं। सवा डेढ़ रुपये की पगार वहाँ ही मिल जाती है। अब तो ऐसे हरामखोर लोग ही आते हैं जो बिना मेहनत किए खाना चाहते हैं, उस पर मालिकों की चोरी करते हैं। इन लोगों को नमक खाने की भी शर्म नहीं है, आंखों में पानी नहीं रहा। तारा ने सोचा, खेम सिंह उसके सामने दुहाई देने इसलिए आया था कि उसी ने दुर्गा से कहकर ताई के लिए नौकर बुलवा दिया था। जो भी हो, खेम सिंह को परसों की तरफ से वकालत करने का और तारा से मोहल्ले के नौकरों के लिए पंचायत करवाने का क्या मतलब था? इस मामले में पास पड़ोस के लोगों का क्या रुख होगा, तारा खूब जानती थी। तारा ने कहा, परसों को जो कुछ कहना होगा खुद कह लेगा, तुम्हें उसकी वकालत करने की क्या ज़रूरत है? तुम जो कहना है तलवार साहब से कहो। तारा से रूखा उत्तर पाकर भी खेम सिंह ने विनय से कहा, हुजूर वह तो सीधा आदमी है, मुझसे कह रहा था तुम बीबी जी से कह दो। नहीं, तुम्हें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम उसकी फ़िक्र मत करो। अपने लिए तुम्हें जो कहना है तलवार साहब से या ताई जी से कहो, हमें किसी से कोई मतलब नहीं है। परसों पर कौन मुसीबत है? हम दस बजे चले जाते हैं, यह ग्यारह बारह से पाँच बजे तक क्या करता है? दिन भर सोता है, आवारागर्दी करता है, हमें मालूम नहीं है क्या? खेम सिंह फिर भी नहीं उठा, हाथ जोड़े खीसे निकाल कर बोला, सरकार।
आपके यहाँ किसी को क्या तकलीफ हो सकती है? हुजूर, आप तो बच्चों की तरह रखती हैं, पर सरकार फिर भी ड्यूटी तो है। हुजूर, कभी आदमी को अपना काम भी तो रहता है। परसों को ज़रूरत होगी तो कह देगा, तुम जाओ। तारा ने बात खत्म कर दी। तीसरे चौथे दिन परसों ने आंखें झुकाए, हाथों के पंजे एक दूसरे में उलझाकर एक पाँव से अंगूठे के दूसरे पाँव की एड़ी को खुजाते हुए झेपते झेपते कहा, बीबी जी, सब नौकरों को दोपहर में पाँच बजे तक छुट्टी मिलती है, बुआ जी हमें छुट्टी नहीं देती। तारा ने बात न बढ़ने देने के लिए उसे डांट दिया, फिजूल बकवास मत करो, तुम दोपहर से शाम तक क्या काम करते हो? हुजूर, मैं ज़रा बाहर चला गया था, बुआ जी ने बहुत हल्ला किया। तारा ने और क्रोध दिखाया, तुम बुआ जी की शिकायत करने आए हो? नहीं जानते उनकी तबीयत खराब है, वह हमें भी डांट देती है, तुम्हें बच्चे की तरह मानती है। तुम्हारी माँ कभी कुछ नहीं कहती थी? कैसी बेवकूफ़ी की बात करते हो? तारा ने पूर्ण देवी से सिफारिश कर दी, मोए मरे को दो तीन घंटे छुट्टी दे दिया करो, आजकल का ज़माना ऐसा ही है, भरोसे लायक है, कभी चोरी चकारी नहीं की, मरा भाग जाएगा तो तुम्हें ही अधिक परेशानी होगी। पूर्ण देवी ने परसों के झूठे लाछन का विरोध ऊंचे स्वर में किया, सारी दोपहर मगरमच्छ की तरह सोता है, दो आने की चीज़ लेने जाता है तो दो घंटे में लौटता है, जब चाहता है बिना पूछे उठ जाता है, मुझे क्या है, जहाँ मर्जी घुमा करे, मैं क्यों बोलूं? तारा ने परसों को डांटा, काम करना है तो ढंग से करो, बुआ जी को खामोखा परेशान करते हो, बिना पूछे कहीं नहीं जाना होगा, अपने काम से जाना हो तो पूछ कर एक बजे से पाँच बजे तक जा सकते हो, लेकिन ठीक समय पर आना होगा। सप्ताह भी नहीं बीता था कि ताई और गुरा देई ने तारा के यहाँ आकर शिकायतें की, हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, तुम हम लोगों के सिर पर मुसीबत डाल रही हो। सब नौकर कह रहे हैं कि तुमने नौकरों को चार घंटे छुट्टी का हुक्म दे दिया है। तारा ने विरोध किया, गलत है, मुझे मोहल्ले की पंचायत से कोई मतलब नहीं है, मुझे दूसरों के नौकरों से कोई मतलब नहीं है, मैंने किसी को कुछ नहीं कहा है। तारा के इस विरोध से किसी का समाधान नहीं हुआ। ताई के दोनों नौकर एक बजे से चार तक उड़ जाने लगे थे। वैसे ही गुरा देई का मुरली भी। नौकर कह देते, सेक्रेटरी मेम साहब परसों को छुट्टी देती है, सभी जगह नौकरों को छुट्टी मिलती है, हम भी छुट्टी लेंगे। सब नौकर इकट्ठे बैठ बैठ कर ताश या कौड़ियाँ खेलते रहते।
ताई तारा से नाराज़ होकर उसके विरुद्ध प्रचार करने लगी। इसे क्या है? इसके घर में काम ही क्या है? बूढ़ी बुआ को टुकड़ों पर नौकर बनाए है। दफ्तर के चपरासी हैं, जो चाहे करवा ले। इसे हम लोगों की परेशानी देखने में मज़ा आता है। घूरा देई ने ताई से भी कड़वी बात कही। इसने दोपहर की छुट्टी के लिए नहीं बहकाया तो मैं मुरली को बुलाती हूँ, उसके सामने कहे, फिर हम देख लेंगे। तारा नौकरों को बुलाकर पंचायत में उनके द्वारा फैलाई गई झूठी अफवाह का प्रतिवाद करने के लिए तैयार नहीं हुई। इसका मतलब होता वह पास पड़ोस के लोगों के सामने नौकरों से मैं मैं तू तू करती। गुरा देई जीने में खड़ी होकर परोक्ष से चिल्ला चिल्लाकर तारा को सुना गई। अफसरी और मोटर का घमंड होगा तो अपने घर बैठे। हम क्या किसी का खाते हैं जो दबे? संडी बनी बैठी हैं, न खसम न बच्चे। इनके घर काम ही क्या है? दूसरे बाल बच्चेदार लोगों को देखकर जलती हैं। ऐसी है तभी तो सब कुछ होते हुए भी भगवान के श्राप से संडी बनी है। पास पड़ोस के भले लोग तारा को नौकरों को भड़काने वाली कहकर उससे रूठ गए। तारा पछताने लगी, वह इस मकान में रही क्यों? सन तिरपन में फिरोजशाह रोड पर नए बने सरकारी मकानों में उसे चार कमरे का मकान मिल सकता था। तब पड़ोसियों ने स्नेह का अधिकार जताया था कि वे उसे नहीं जाने देंगे। तारा ने स्वयं भी सोचा था, उतनी जगह कौन संभालेगा? उस ढंग से रहकर खर्च पसारने से क्या लाभ? वह मकान ले लेने पर तनख्वाह के हिसाब से किराया कटता, एक नौकर और रखना पड़ता, सौ रुपये मासिक का नुकसान था। अर्थ विभाग के डिप्टी असिस्टेंट सेक्रेटरी सिद्धू ने भी उससे अनुनय किया था कि कृपा करके वह उसे जगह ले लेने दे, इसलिए उसने स्थान नहीं बदला था। अब पछता रही थी, क्यों नहीं यहाँ से चली गई? वहाँ सभ्य शालीन लोगों का पड़ोस तो होता, इन झंझटों से बची रहती। कभी सोचती, इस झगड़े से तो अच्छा है मिस हलदार की तरह वर्किंग वीमेन्स हॉस्टल में चली जाए, परंतु पूर्ण देई को कहाँ फेंक देती। तारा को इस खिन्नता में सांत्वना देने वाला कोई नहीं था। मेहता की पत्नी सरोज सब पड़ोसियों की कही हुई बातों को बता देती थी और अंत में अपने घर की कठिनाइयों का भी जिक्र करने लगती। उन बातों से तारा को क्या संतोष होता, मन पर बोझ बढ़ जाता था। तारा के लिए आने जाने के चार पांच ही जगह थी। मर्सी के यहाँ सदा ही चड्ढा की राजनीतिक बातों और सरकार की सदा ही विरोधपूर्ण आलोचना से वह बहुत ऊबने लगी थी। वह मान लेने के लिए तैयार नहीं थी कि सरकार कुछ भी नहीं कर रही या एक दिन में ही सब कुछ हो जाना संभव है। शीलो को तारा के ब्याह की मर्सी से भी ज़्यादा फिक्र थी। उसे विश्वास था तारा मन से असद को नहीं भूली है। वह बड़े दर्द से वही बात चला देती।
तारा ने कई बार उसे मना किया, परंतु शीलो संवेदना प्रकट किए बिना मानती ही न थी। तारा को समझाती, असद ने ब्याह कर लिया है तो तुझे क्या? तारा कंचन के यहाँ जाती तो मिसेज अग्रवाला का फूला हुआ मुंह देखने को मिलता। उन्हें विश्वास था कि तारा के ही प्रपंच से नरोत्तम गरीब घर की लड़की के चंगुल में फंस गया था। डॉक्टर श्यामा उसे ब्रिज पार्टी में या क्लब में ले जाने का आग्रह करने लगती थी। यदि दूसरे मूड में होती तो मिसेज डे की शिकायतें करने लगती। तारा अन्य परिचितों से ऊब जाती और घर में पूर्णदेई से परेशान हो जाती तो संध्या समय प्रभा सक्सेना के यहाँ चली जाती थी। प्रभा सक्सेना अब शिक्षा विभाग में डिप्टी सेक्रेटरी थी। सेक्रेटरिएट में उसकी योग्यता और रोब की धाक थी। चुस्त और बेलाग समझी जाती थी, परंतु तारा पर उसका बहुत स्नेह होने से तारा उसके जीवन की भीतरी सीवनों से भी परिचित हो गई थी। स्वयं प्रभा को लगता था कि विवाह न करके उसने जीवन में जो सफलता पाई थी वह बिल्कुल निस्सार थी। आरंभ में जैसे रावत ने तारा के संरक्षण का भार ले लिया था, वैसे ही प्रभा को भी चिंता रहती थी। रावत मुंहफट तो था ही, तारा पर प्रभा का अनुराग देखकर एक दिन क्लब में रावत ने संस्कृत के श्लोक के उद्धरण से मजाक कर दिया था। तारा की कोमलता देखकर मिस सक्सेना में पुरुष भाव जाग उठता था। प्रभा अकेले में तारा को तू या लड़की संबोधन कर लेती थी। शायद तारा के अतिरिक्त किसी और के सामने वह अपना मन नहीं खोल सकती थी। मन हल्का करने के लिए अपने असफल प्रेमों की कहानियाँ तारा को सुना देती। तारा को उसकी कहानियाँ डॉक्टर श्यामा की कहानी का ही दूसरा रूप जान पड़ती। प्रभा ने सफलता और प्रतिष्ठा पर सब कुछ निछावर कर दिया था। अब नौकरी समाप्ति का समय निकट आ गया था। भविष्य में क्या करेगी, यह विचार उसे चिंतित कर देता था। उच्छ्वास से कहने लगती, लड़की ऐसी भूल न करना। देख मेरा क्या है, किसी भांजे भांजी को दे जाऊंगी, पर वह मेरा तो नहीं हो जाएगा। मैं तो जीवन का टाट पट्टा समेट रही हूँ। मेरा नारित्व तो केवल धूप में सूख कर ही समाप्त हुआ। अपने पेट की संतान को पालने का संतोष नहीं पाया तो क्या पाया। किसी ने अपनी समझ कर कोई अधिकार नहीं जताया, न कभी किसी के सामने मान किया, न किसी के सामने रोई, कभी किसी के लिए पका कर प्रतीक्षा नहीं की। तारा को ये बातें अच्छी नहीं लगती थी। ये बातें सुनकर अपने जीवन का चित्र बहुत भीषण लगने लगता था, जैसे सूने मरघट में खड़ी हो और चित्कार कर देना चाहती हो। जीवन तो जैसा है वैसा ही रहेगा। जीवन में अकेलापन है तो है, क्या मैं भी अकेली नहीं हूँ? इच्छा होना तो स्वाभाविक है, पर कोई इच्छा पूरी न हो सके तो स्वयं अपनी विडंबना करने से क्या लाभ?
यह बातें सोचकर तारा के मन पर एक अजीब सा दबाव अनुभव होने लगता। सितंबर में भी मौसम बहुत खराब चल रहा था। वर्षा हो जाती तो कीचड़ होकर बाहर जाना असंभव हो जाता या हवा रुककर व्याकुल कर देने वाली गर्मी हो जाती। सदा पढ़ते रहना, निष्प्रयोजन पढ़ते रहना भी तो संभव नहीं था। तारा जाती भी तो किसके यहाँ? सदा वही बातें करने और सुनने को मन न चाहता और अकेली बैठी अजीब चिंताओं और उधेड़बुन में उलझ जाती। इस बेचैनी से बचने का एक ही उपाय था, गाड़ी पर तीस चालीस मील घूम आना या छोटी मोटी बातों में भूल जाने का यत्न करना। अच्छे ढंग से कपड़े पहनकर अपनी आंखों में सुंदर लगने का संतोष पाना और कुछ देर के लिए बाजार की भीड़ में चले जाना। वह बाजार जाकर कोई कीमती साड़ी या दूसरी चीज़ खरीद लेती। विश्वास कर लेना चाहती थी, संतुष्ट हूँ, मुझे क्या कमी है, जो चाहती हूँ कर सकती हूँ। कुछ खर्च कर देने से संतोष होता था, जैसे अपने लिए कुछ कर लिया हो। बन ठन कर घूमने चली जाना भी सर्वदा निरापद नहीं था। लोगों की आंखें गड़ने लगती थी या बोली ठाली कान में पड़ जाती थी। उसके मकान के नीचे फर्नीचर वाला पंजाबी उसे गाड़ी से निकलते देखता तो बोली से पड़ोसी को संकेत कर देता, ब्लैक एंड वाइट लोगे? पड़ोसी उत्तर देता, भाई बहुत ऊंचे मिजाज की चीज़ है, उतना दाम कौन दे, हम तो देखकर नशा पूरा कर लेते हैं। तारा खूब समझती थी, प्राय ही उसकी पोशाक में काला और सफ़ेद रंग रहता था। गाड़ी भी उसकी काली और सफ़ेद थी। कनाट प्लेस में पीठ पीछे सुनाई दे जाता, अब वो माल आया है। तारा को इस आशिक मिजाजी पर क्रोध के बजाय हंसी आ जाना चाहती, पर होंठ दबाए रहती। ऐसा अवसर न आने देना ही बेहतर था। उस संध्या भी तारा घर में अकेली थी। कुछ सोचकर घूमने के लिए तैयार हो गई थी। खूब कीमती सफ़ेद जॉर्जेट की साड़ी पहन ली थी। सोच लिया था फिल्म का नाम देखे बिना किसी भी सिनेमा में चली जाएगी। फिर उससे अच्छी बात सूझ गई। करोल बाग जाकर शीलो के लड़के और लड़की को फैज बाजार से जया को ले आएगी। उसे आइसक्रीम खिलाकर खिलौने खरीद देगी। बच्चों को मनाना, रिझाना और खिलौने खरीदना उसे बहुत अच्छा लगता था।
सोच रही थी करोल बाग जाए या फैज बाजार। खूब संवार कर जूड़ा बांधा। बटुए में सौ रुपये का एक और नोट डाल लिया। अचानक जीने के किवाड़ों पर खटखट सुनाई दी। यह कौन आ गया? तारा झुंझलाई। देखने के लिए परसू को आवाज़ दे दी। उसे अकेलेपन की शिकायत थी, परंतु इसे समय नहीं चाहती थी कि कोई आकर सोचे हुए विनोद में अड़चन डाल दे। डॉक्टर साहब, परसू ने बताया। तारा समझ गई, डॉक्टर नाथ है। झुंझलाहट मिट गई। तुरंत बैठक में आ गई। डॉक्टर गर्मी के कारण छत पर पंखा चालू कर रहा था। तारा को विस्मय हुआ। नाथ पसीना पसीना हो रहा था और इतनी उमस भरी गर्मी में हल्के सलेटी रंग की ऊनी कमीज और सलेटी रंग की ऊनी पतलून पहने था। तारा को आशंका हुई, तबीयत तो ठीक है। गर्मी के मौसम में उसने डॉक्टर को कभी भी सफ़ेद कमीज या बुशर्ट और सफ़ेद पतलून के अतिरिक्त कुछ और पहने नहीं देखा था। तुम तो बाहर जा रही हो। नहीं नहीं, बैठिए। बैठी बैठी उबकर यूं ही जा रही थी। शायद आपके बंगले की ओर ही चली जाती। ऊनी कपड़े क्यों पहने हुए हैं? तारा ने पूछ लिया। क्या बताऊं, नाथ ने कुर्सी पर बैठकर कहा। भूप सिंह अच्छी मुसीबत कर गया है। मालूम नहीं कपड़े किस लॉन्ड्री में या धोबी को देता था। लॉन्ड्री की रसीद वसीद नहीं दे गया। कल और परसों तो अलमारी में कमीज और पतलून मिल गए थे। मेरा अनुमान था बक्स में और भी कमीज पतलून होंगे। आज सुबह देखा तो कुछ नहीं मिला। सुबह दफ्तर जाते समय एक दुकान पर चार सूती पतलूनों के लिए कह दिया था। विश्वास दिलाता था कि चार बजे दे देंगे। सात बजे तक भी तैयार नहीं किए। अब आठ बजे फिर जाना होगा। दो बुशर्ट सिली हुई ले ली हैं। भूप सिंह दफ्तर में भी नहीं आया, जाने कहाँ चला गया है। भूप सिंह कहाँ चला गया? तारा ने चिंता से पूछ लिया। तुम्हें नहीं मालूम? डॉक्टर ने पूछा। अखबार नहीं पढ़ती? Class four government employees union के आंदोलन की बात नहीं जानती? हाँ, अखबार में तो देखा है, पर भूप सिंह तो अपनी ही इच्छा से आपके यहाँ रहता था। तारा ने विस्मय से कहा। उसे अब नहीं रहना था तो दो तीन दिन पहले कह देता, आप मुझे फ़ोन कर देते। केंद्रीय सचिवालय के चपरासियों की यूनियन ने प्रस्ताव पास कर दिया था। चपरासी सरकारी नौकर हैं, वे अफसरों के घर पर काम नहीं करेंगे। घर की सफाई या मोटर धोना, अफसरों के बच्चों को स्कूल पहुंचाना या बच्चों को सैर कराने ले जाना, अफसरों के घर से दफ्तर में खाना लाना, उनके लिए चाय, सिगरेट, पान ला देना या सुराही से गिलास में पानी देना भी उनका काम नहीं है।
यह काम उनके लिए अपमानजनक है। वे सरकारी काम के लिए हैं। उनकी ड्यूटी कमरा साफ कर देना, सुराही भरकर साहब के कमरे में रख देना और फाइलें या संदेश इधर से उधर पहुंचाना है। घरेलू नौकरों का काम उनकी प्रतिष्ठा के प्रतिकूल और गैरकानूनी है। अपने निश्चय के कानूनी समर्थन में वे मैनुअल की धाराएं और नियम संख्या बता सकते थे। अफसरों को चपरासियों के व्यवहार से बहुत अपमान अनुभव हो रहा था। मोटर न साफ करने की बात वे मान सकते थे, परंतु घर से खाना ला देना या कैंटीन से चाय और सुराही से पानी दे देने पर ऐतराज उन्हें केवल धृष्टता मालूम होती थी। तारा का भी ऐसा ही विचार था। तारा अपने चपरासी से घर का कोई काम नहीं लेती थी। दफ्तर में कभी कभी चाय जरूर मंगा लेती थी या तिपाई पर रखी सुराही से जल का गिलास दे देने के लिए कह देती थी। इसके लिए उसका चपरासी मामूली रिवाज के अनुसार होली, दिवाली, दशहरा और नववर्ष के अवसर पर सलाम के लिए दो दो रुपया भी पाता था। दुर्गा पांडे ने पिछले वर्ष बहुत कातरता से हाथ जोड़कर अपनी पत्नी की दवाई के लिए तीस रुपये उधार मांग लिए थे। रुपया अभी तक लौटा नहीं सका था। तारा ने अखबार में ये समाचार पढ़ा। उसी दिन अपना व्यवहार स्पष्ट कर देने के लिए उसने तीन बजे घंटी दबाकर दुर्गा को कमरे में बुलाया। उसकी ओर देखे बिना हुक्म दिया, कैंटीन के बैरे से कहो चाय दे जाए। साधारण व्यवहार के अनुसार चाय ले आने के लिए नहीं कहा। दस मिनट बाद तारा ने फिर घंटी बजाई। दुर्गा को फिर आदेश दिया, कैंटीन में जाकर बैरे को याद दिलाओ कि चाय नहीं लाया। दुर्गा ने हाथ जोड़कर क्षमा मांगी। हुजूर, माताजी, इसमें हमारा कोई दूसरा कसूर नहीं है। हमने हुजूर कभी साहब लोगों के जूते साफ करने से भी एतराज़ नहीं किया। हुजूर, जब नौकरी कर रहे हैं तो मिजाज क्या? जब से नए नए अंग्रेजी पढ़े लौंडे भर्ती हुए हैं तो यह कानून बघारे जाने लगे हैं। माताजी, चाय ले आने में हमारी क्या जात बिगड़ती है? हमेशा से लाते थे, हम तो ले आए, ये लौंडे हम पर थू थू करने लगेंगे। यह लौंडे हमारी फजीहत कराएंगे। तारा का क्रोध उतर गया। ख्याल आया, मनुष्य इतना दीन क्यों बन जाए? दैन्य का विरोध करना क्या बुरा है? सीता की बात याद आ गई। वह अपने सीनियर डिस्पैचर के लिए क्या कहती थी। दफ्तरों में काम करने वाली दो चार और लड़कियों की भी ऐसी शिकायतों की अफवाहें सुनी थी। आदमी को परिस्थितियों से दब जाते क्या देर लगती है?
डॉक्टर नाथ ने बताया, भूप सिंह यूनियन वालों से अड़ गया था कि वह अपनी इच्छा और नफ़े नुकसान का मालिक है। उसके मामले में किसी को बोलने की ज़रूरत नहीं थी। उसकी नौकरी का समय भी पूरा हो रहा था। सात ही महीने शेष थे। वह डॉक्टर जैसे साधु राजा अफसर की सेवा छोड़ने की अपेक्षा नौकरी छोड़ देने के लिए तैयार था। दो दिन पहले साँझ साढ़े छः बजे डॉक्टर बंगले पर पहुँचा तो काफ़ी गोलमाल देखा। पच्चीस तीस चपरासी बंगले से फाटक पर जमा थे। भूप सिंह बरामदे में तना खड़ा था। डॉक्टर ने घबरा कर पूछा, क्या बात है? यूनियन के लोग भूप सिंह की चुनौती से चिढ़ गए थे। सेक्रेटरिएट के दफ्तर बंद होने के बाद यूनियन का उग्र कार्यकर्ता बसंतलाल अपने समर्थकों को लेकर डॉक्टर के बंगले पर पहुँच गया था। एक जवान चपरासी ने आगे बढ़कर साहस से बात की, सर, हम कोई उपद्रव नहीं कर रहे हैं। हम बंगले के बाहर खड़े हैं। अगर कोई चपरासी यूनियन का फैसला नहीं मानेगा, अफसरों के घर पर काम करेगा तो हम उसे समझाएँगे। यह हमारी किलास की इज़्ज़त का सवाल है। ठीक है, मैं भी यूनियन के निर्णय के विरुद्ध चपरासी से अपने घर का काम नहीं करवाना चाहता, डॉक्टर ने उत्तर दिया। नौजवान ने कहा, सर, माफ़ कीजिए, तो फिर भूप सिंह रात को बंगले में क्यों रहते हैं? हमें मालूम है, वे सब काम करते हैं, खाना बनाते हैं, बर्तन भी मांजते हैं। डॉक्टर ने स्वीकार किया, भूप सिंह पर कोई दबाव नहीं है। वह अब तक अपने लाभ के लिए अपनी इच्छा से काम करता है। यूनियन को ऐतराज़ है तो उसे नहीं करना चाहिए। डॉक्टर ने भूप सिंह की ओर देखा, हम तुम्हारी यूनियन के फैसले के विरुद्ध काम नहीं करवाना चाहते। भूप सिंह ने गहरा सांस लेकर डॉक्टर की ओर देखा। वह अपमान और क्रोध से स्तब्ध रह गया था। घूमकर अपनी कोठरी की ओर चला गया। अपना बिस्तर और टीन का बक्सा लेकर बरामदे में आ गया। उसने चाबी का गुच्छा डॉक्टर के सामने डाल दिया। आँखें झुकाए, नमस्कार किया और चुपचाप बंगले से बाहर चला गया। उसके पीछे यूनियन के लोग इनकलाब जिंदाबाद के नारे लगाते चले गए। रात साढ़े नौ बजे डॉक्टर को फ़ोन आया। फ़ोन पर गिल कनाट प्लेस के एक काफ़ी हाउस से बोल रहा था। उसने डॉक्टर से संध्या की घटना के विषय में पूछा और बताया कि उसका साथी एक पत्रकार कह रहा था कि पत्र में डॉक्टर के बंगले की घटना का समाचार जा रहा था। डॉक्टर की प्रशंसा में यूनियन के सेक्रेटरी का बयान भी था। डॉक्टर ने बहुत अनुनय से अनुरोध किया, गिल, ये समाचार न छपने देना, ऐसी मशहूरी मुझे नहीं चाहिए। गिल ने हंसकर आश्वासन दे दिया, मुझे भी संदेह था, तब भी आपसे पूछ लिया।
डॉक्टर ने तारा के सामने व्यवस्था प्रकट की। भूप सिंह के साथ ऐसा व्यवहार करने के लिए मुझे बहुत दुख है। रात भर ख्याल आता रहा, लेकिन क्या कर सकता था? मैं उसे अपनी यूनियन का विरोध करने के लिए कैसे कह देता? सामूहिक रूप से उसकी बात भी गलत नहीं है। कानून भी उनके ही पक्ष में है। वे लोग पुरानी बातों से बदले की भावना और उत्तेजना से बातों को बढ़ा रहे हैं, परंतु मूलतः उनकी बात गलत नहीं है। आप खाना कहाँ खा रहे हैं? तारा ने चिंता से पूछा। वह तो इतनी बड़ी समस्या नहीं है, डॉक्टर ने बेपरवाही से हाथ हिलाया। दिल्ली में खाना चाहे जहाँ मिल सकता है, पर तीन दिन से झाड़ू नहीं लगा। कोई मिलने वाला आ जाए तो बैठाऊं भी कहाँ? तुम अपने चपरासी से या नौकर से कहना जल्दी कोई आदमी ढूंढ कर दे। तारा ने होंठ काटकर मान से जवाब तलब किया। आपने अब तक मुझे फ़ोन क्यों नहीं किया? अच्छा सुनो, पुरी यहाँ आया था? डॉक्टर ने पूछ लिया। तारा अप्रत्याशित प्रश्न से विस्मित रह गई, बोल न सकी, केवल इनकार में सिर हिला दिया। डॉक्टर पल भर खिड़की से बाहर देखकर बोला, योजना के प्रकाशन से पूर्व अंतिम विचार के लिए परामर्श समिति की बैठक हो रही थी। उसी सिलसिले में लंच और डिनर प्राय नित्य ही इधर उधर होता रहा। पंजाब से विश्वनाथ सूद भी इस समिति में हैं। उनका विचार है कि अभी राष्ट्रीय नियंत्रण में उत्पादन के लिए उपयुक्त समय नहीं आया है। सूद समिति में तो अधिक नहीं बोले। आज दोपहर मंडल के यहाँ लंच के समय मुझसे कहा कि मेरे मकान पर आकर बात करना चाहते हैं। मेरे यहाँ जैसी हालत है, उन्हें आने के लिए कैसे कहता? यही उचित समझा कि वे जहाँ ठहरे हैं मैं ही चला जाऊँ। वे चौसिया के यहाँ हैं, वहीं से आ रहा हूँ। सूद के साथ पुरी भी था। उसे तुम्हारा पता नहीं मालूम, पर कनक खैर ठीक है। डॉक्टर अनुमान में चुप हो गया। तारा आंखें फिराए मौन रही। डॉक्टर ने कुर्सी पर करवट बदली। क्या अजीब लोग हैं और क्या इनका हकला हकला कर बात करने का ढंग है। सूद की बात कर रहा हूँ। पुरी भी बिल्कुल उसकी हाँ में हाँ मिला रहा था। मेरा अनुमान है सूद ने पुरी से मेरे विषय में पहले बात कर ली होगी। लोग नौकरशाही ढंग को कोसते हैं। सूद का ढंग तो पूरा तानाशाही है, बिल्कुल जैसे अमेरिकन बास अपने कारोबार में हुक्म चलाता है। मेरी बात नहीं सुनी। हकला हकला कर क्या नाम क्या नाम करता, अपनी ही बात कहता गया। ये क्या तर्क है, यह क्या तरीका है, अजीब आदमी है। तारा ने उत्सुकता से डॉक्टर की ओर देखा। डॉक्टर ने बताया, सूद कहता है, मान लिया इस योजना में बहुत शीघ्र औद्योगिक विकास हो सकता है, पर योजना को कार्यान्वित कौन करेगा?
योजना को कार्यान्वित करने के लिए सबसे पहले मजबूत सरकार की ज़रूरत है। योजना तो बहुत अच्छी है, लेकिन यदि नए चुनाव के परिणाम में कोई दूसरी प्रतिक्रियावादी सरकार बन जाए और वह इस योजना को अव्यवहारिक बताकर रद्द कर दे तो? दूसरी योजना की मूल नीति को चुनाव से पहले लागू कर दिया गया तो कांग्रेस जनता के सबसे महत्वपूर्ण अंग का विश्वास और सहयोग खो बैठेगी। यह योजना तो उन लोगों के लिए सीधी सीधी कम्युनिज्म की धमकी है। यदि कांग्रेस सरकार बनाने में ही सफल न हो सकी तो योजना कार्यान्वित कौन करेगा? योजना कांग्रेस के लिए आत्महत्या बन जाएगी। पुरी ने सूद के समर्थन में तर्क दिया, देश की पूंजी अपने लिए प्रतिकूल परिस्थिति देखकर बाजार में सिमट जाएगी। पश्चिमी राष्ट्र हमारी नीति में टोटलिटेरियन प्रवृत्ति देख सहायता के हाथ खींच लेंगे। योजना को केवल आर्थिक सिद्धांतों की अपेक्षा व्यवहारिक राजनीति के दृष्टिकोण से देखना आवश्यक है। सूद ने मुझे चेतावनी दी, कांग्रेस सरकार कोई योजना लागू करे तो पहला व्यवहारिक लक्ष्य तो कांग्रेस सरकार की स्थिरता होना चाहिए। मैंने सूद जी से कहा, भावी चुनाव में क्या होता है यह योजना का विषय नहीं है। राजनीतिक भविष्य को राजनीतिज्ञ ही अच्छी तरह समझते हैं। हम लोगों ने योजना की व्यवस्था सरकार द्वारा निर्दिष्ट सीमाओं में ही बनाई है। हमारी अविकसित परिस्थितियों में जिस बोझ को स्वतंत्र निजी व्यवसायिक व्यवस्था नहीं उठा सकती, उसे राष्ट्रीय साधनों और राष्ट्रीय उत्तरदायित्व से पूरा करने का प्रयत्न है। मेरा ख्याल है इस समय कांग्रेस की यही नीति है। इस योजना के मुख्य आधार प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल ने निश्चित किए हैं। योजना की रूपरेखा उन्हें समय समय पर बताई जाती है। सूद जी बिगड़कर थुथुलाने लगे, प्रधानमंत्री तो हवा में रहते हैं। प्रधानमंत्री लाखों आदमियों की भीड़ से एक साथ मिलते हैं। काम भीड़ से नहीं चलता। प्रधानमंत्री भीड़ से चुनाव के लिए चंदे की भी अपील करके देख लें। लाख की भीड़ से दस हजार भी नहीं मिलेगा। आगामी इलेक्शन के लिए एक एक राज्य में करोड़ करोड़ का खर्च पड़ेगा। प्रधानमंत्री इकट्ठा कर देंगे ये रकम। सोशलिस्टिक ढंग एक बात है, पर ढंग व्यवहारिक तो होना चाहिए। अव्यवहारिक ढंग हम लोग कैसे मंजूर कर सकते हैं? जिम्मेवारी तो हमारी है। वे तो अपना आशीर्वाद देकर एक तरफ हो जाएंगे। यह बात आपको जरूर ध्यान में रखनी होगी। फिर सूद दूसरी बातें करने लगे। अजीब बातें। विस्मय है और दुख भी है, क्योंकि मुझे वह पुरी की सूझ लगी। सूद ने कहा, तुम तो अर्थशास्त्र के विद्वान हो, खोज और अध्ययन तुम्हारा विषय है।
तुम खामोखा इस झगड़े में समय बर्बाद कर रहे हो। यह तो मामूली सेक्रेटरियों के काम है। तुम्हारे लिए उचित स्थान राष्ट्रीय खोज संस्था में है। तनख्वाह भी यहाँ से अच्छी ही हो जाएगी। अध्ययन के लिए पूरा अवकाश रहेगा। साल दो साल में पंजाब में या किसी भी यूनिवर्सिटी में वाइस चांसलर बनने का अवसर हो सकता है। सूद इसके लिए आश्वासन देने को भी तैयार थे। तारा मौन रही, फिर गहरा सांस लेकर बोली, चक्करों के भीतर चक्कर चल रहे हैं। मुझे डर ही लगता है यह लोग जाने क्या कर डालें। डॉक्टर फिर बोला, पर मुझे पूरी पर विस्मय होता है। मुझे बाहर छोड़ने आया तो ज़रूर अपनेपन से कुछ बात की, पर सूद के सामने बिल्कुल रूखा बना रहा। मुझे ख्याल था यहाँ आएगा, अब तक आ गया होगा। वे लोग तो रात की ही गाड़ी से पंजाब लौट रहे हैं। डॉक्टर साहब, खाना लाऊं? तारा ने प्रसंग बदलने के लिए कहा। खाना खाऊंगा, पर पहले कनाट प्लेस से पतलूनें तो ले आऊं। दुकान आठ बजे बंद हो जाएगी। आठ दस मिनट में लौटता हूँ। डॉक्टर अपना ब्रीफकेस और खरीदे हुए कपड़ों का बंडल तिपाई पर छोड़कर जीना उतर गया। तारा रसोई की ओर गई। खाट पर लेटी हुई पूर्ण देई ने कमज़ोर आवाज़ में पूछ लिया, डॉक्टर साहब आए हैं, मैं उठकर दो फुल्कियाँ सेक दूँ? नहीं बुआ, तुम न उठना, मैं कर लूँगी, अभी ज़रा देर में आएंगे। तारा ने देखा परसू ने क्या बनाया है। फुलके बनाने के लिए शेष थे। उसने परसू से कहा, फुलके मैं बनाती हूँ, तुम एक पाव रबड़ी और नीचे होटल से एक कटोरी मीट ले आओ। झटपट खाकर तैयार हो जाओ, तुम्हें साथ जाना है। नाथ ने लौटकर खाना खाया। खाते समय उसे फिर पूरी की याद आ गई। कनक को मैंने तीन चार बार ही देखा है, भीतरी बात नहीं जानता, पर मुझे वह सच्ची और साफ लगी। पुरी के ऐसे ही किसी व्यवहार से उसका मन फट गया होगा। तारा ने स्वीकार किया, बहुत साहसी है, सच्ची है। उसका परिवार इस विवाह के विरुद्ध था। भाई की उस अवस्था में कनक का इस विवाह के लिए आग्रह बहुत साहस और त्याग की बात थी। अनुमान है उसे किसी बात से ज़रूर असह्य निराशा हुई है। बहुत कुछ कह रही थी। डॉक्टर अपना ब्रीफकेस और कपड़े उठाने लगा तो तारा ने रोक लिया। डॉक्टर साहब, परसों आपके साथ जाएगा। जब तक दूसरा आदमी नहीं मिलता वही रहेगा। जैसा तैसा खाना बना ही लेता है। डॉक्टर ने विरोध किया, क्या कहती हो, यहाँ कैसे काम चलेगा? बुआ बीमार है, तुम उसे और आदमी लाने के लिए कह दो। तुम क्या होटलों में खाने जाओगी? क्या पागलपन है। नहीं डॉक्टर साहब, तारा ने दृढ़ निश्चय से कहा, मैं उसे कह चुकी हूँ। अब तो बुआ जी की हालत काफ़ी सुधर गई है। तारा ने परसों को बुला लिया और डॉक्टर का सामान उसके हाथ में दे दिया।
परसू के न होने के कारण पूर्णदेई सुबह नहाकर दीवार और किवाड़ों का सहारा लेकर रसोई की ओर जा रही थी। तारा ने उसे रोक दिया, नहीं, अभी चूल्हे के पास नहीं जाना, मैंने दोनों के लिए खिचड़ी बना ली है। तारा बहुत दिन बाद रसोई में गई थी। देखा परसू ने खूब कूड़ा जमा कर रखा था। सोचा मर्दों को रसोई और घर की सफाई में रुचि नहीं होती, किसी तरह निभा देने के लिए काम कर लेते हैं। वहाँ बंगले पर जाने क्या हाल होगा, परसू क्या कर सकेगा। तीन बजे दफ्तर से स्वयं जाकर देख जाऊंगी, परसू को समझाती भी जाऊंगी। तारा तीन बजे डॉक्टर के बंगले पर चली गई। बंगले का फाटक मुंदा था। तारा ने दो बार हार्न दिया, कोई उत्तर नहीं मिला। समझ गई परसू सो रहा होगा। खुद ही फाटक की अड़ेस हटाकर गाड़ी भीतर ले गई। परसू दरवाजे बंद किए ड्राइंग रूम में पंखा छोड़कर दरी के बीचों बीच सो रहा था। तारा ने घूम घूम कर देखा। परसू ने ऊपर ऊपर से झाड़ पोंछ दिया था, परंतु धूल कूड़ा सब जगह मौजूद था। तारा ने परसू को गंदगी दिखाकर काम के लिए चुस्त किया। झाड़ू झाड़न लाने के लिए कहा। स्वयं भी साड़ी का आंचल कमर में कस लिया। परसू से ड्राइंग रूम की दरी उठवाई। दरी के नीचे गर्द की तह जमी हुई थी। ऊपर कोनों से जाला साफ कराया, दीवारें झड़वाई, पानी की बाल्टियां मंगवा मंगवा कर फर्श धोना शुरू किया। परसू बार बार कह रहा था, बीबी जी मैं करता हूँ, आप रहने दीजिए। तारा ने कहा, मैं सफाई करके दिखाती हूँ कि कैसे करनी चाहिए। ड्राइंग रूम का फर्श सूख रहा था तो तारा ने दफ्तर का कमरा साफ करवाया। चाहती थी डॉक्टर के लौटने से पहले सब कुछ ठीक कर दे। परसू से कह दिया, तुम रसोई के सब बर्तन मांज कर ठीक कर दो। गुसल खाने में झांका तो दो तीन गंदे तौलिए और उतारे हुए बनियान जांघिए पड़े थे। कपड़े धोने का साबुन नहीं था। तारा ने परसू से एक डिब्बा साबुन का चूरा ले आने के लिए कह दिया। तारा ने दफ्तर के बाद सोने के कमरे की ओर ध्यान दिया। देखा डॉक्टर अपने बिस्तर को जैसे तैसे सीधा करके पलंग पोश से ढक कर चला गया था। चादर में खूब सलवटें पड़ी थी। खेस और दरी में भी सलवटें थी। पलंग के सामने बिछे छोटे से कालीन को हटाने के लिए तारा नीचे झुकी तो देखा पलंग के नीचे पहने हुए कपड़े पड़े थे। तारा ने पलंग के नीचे से कपड़े खींच लिए। उतारी हुई चार सफ़ेद पतलूनें और कमीजें थी। कपड़े उठाकर अलमारी में रख देने के लिए तारा ने पतलून कमीजें बाहों में समेट ली। मर्दाने कपड़ों को छूने का अवसर बरसों बाद आया था।
डॉक्टर की पतलूनें और कमीजें बाह में समेट लेने से तारा को अजीब सा लगा। पसीने की तीखी सी गंध अनुभव हुई। मन कपड़े फेंक देने को नहीं हुआ। गंध प्यारी सी लगी। ख्याल आ गया, डॉक्टर साहब के हैं। कपड़ों में माथा छुआ दिया। कपड़ों को अलमारी में न रखकर बाह में लिए रही। फिर लजा गई, हाय, ये क्या पागलपन है। पाँच बज रहे थे, तारा सब कुछ कर चुकी थी। परसों साबुन लेकर नहीं लौटा था। तारा परेशान हो रही थी। चाहती थी शेष काम भी जल्दी समाप्त करके डॉक्टर के आने से पहले लौट जाए। उसके कपड़े और सिर गर्द से भर गए थे। ऐसी अवस्था में डॉक्टर के सामने कैसे होगी? परसों सवा पाँच बजे लौटा। तारा घबरा रही थी। डॉक्टर नाथ के लौटने में अधिक समय नहीं रहा था। तारा ने तुरंत बाल्टी गुसल खाने के नल के नीचे रखकर बहुत सा साबुन घोल डाला। तौलिए, जांघिए, बनियान बाल्टी में डाल दिए। परसों से कहा, धूप थोड़ी देर ही है, कपड़ों का साबुन निकालकर गुसल खाने से देती जाऊंगी। तुम दौड़ दौड़ कर बाहर धूप में दीवार पर डालते जाओ। यह भी ख्याल रखना कोई आता जाता उठा न ले जाए। परसू ने एक बार कपड़े लाकर बाहर फैला दिए थे। फिर लेने जा रहा था कि डॉक्टर की आवाज़ सुनाई दे गई, परसराम, फाटक खोलो। डॉक्टर की गाड़ी बंगले के फाटक पर पहुंच गई थी। परसू ने दौड़कर फाटक खोला। डॉक्टर ने गाड़ी भीतर करते हुए दीवार पर सूखते कपड़ों की ओर देखकर प्रशंसा से कहा, वाह, तुम तो बहुत मेहनती जवान हो। कपड़े धो दिए, साबुन कहाँ से लाए? हुजूर, बीबी जी धो रही हैं, उन्होंने साबुन मंगाया है। डॉक्टर की नज़र ड्योढ़ी में खड़ी तारा की गाड़ी पर पड़ गई। वह तारा की गाड़ी के पीछे गाड़ी रोक कर लपकता हुआ भीतर गया। आवाज़ दी, तारा सुनो, ये क्या हो रहा है? तारा गुसलखाने में थी। कपड़े धोते समय साड़ी पर छींटे न पड़ जाएं, इसलिए साड़ी उतारकर खूंटी पर लटका दी थी। ब्लाउज पेटीकोट पहने जल्दी जल्दी शेष कपड़े निचोड़ रही थी कि गुसलखाने के उखड़े दरवाजे से डॉक्टर की आवाज़ सुनी। तारा शर्म से मर गई, हाथ से कपड़े गिर गए। डॉक्टर कई बार पुकार चुका था। तारा साड़ी पहनने लगी। जल्दी के प्रयत्न में हाथ स्थिर होकर देर हो रही थी। डॉक्टर झुंझला झुंझला कर तारा को बाहर आने के लिए कह रहा था। तारा ने कपड़े पहनकर दरवाज़ा खोला। डॉक्टर सामने ही खड़ा था। माथे पर परेशानी के तेवर थे। तारा ने शर्मा कर पीठ फेर ली और गुसलखाने के दरवाजे की चौखट पकड़े रही। ये क्या कर रही हो? तारा पीठ फेरे मौन रही। I am very sorry. अच्छा, इधर आओ। डॉक्टर का स्वर नरम हुआ। तारा ने डॉक्टर की ओर नहीं देखा, सिर झुकाए कह दिया, हम नहीं बोलते। यह सब करने की क्या ज़रूरत थी? तारा मुंह फेरे मौन किवाड़ की चौखट नाखून से खोंटती रही थी। तुम इधर आओ। हम नहीं बोलेंगे, तारा ने मान और लज्जा से कहा। यह तुम्हारी बहुत जाती है, इधर आओ ना। हम नहीं बोलते आपसे। क्यों, हमें खबर नहीं दे सकते थे?
पर यह क्या किया तुमने? तारा सिर झुकाए मौन रही। डॉक्टर ने हार कर तारा को कोहने से पकड़कर गुसलखाने के दरवाजे से खींच लिया। तारा में इतना बल कहाँ था कि जवान मर्द की खींच को रोक सकती। रुकने के प्रयत्न में लड़खड़ाकर डॉक्टर के सीने पर गिर पड़ी। तारा ने इतना मानसिक संघर्ष और व्यथा अपने जीवन में कभी नहीं पाई थी। इससे पूर्व यातना और संकट ने उसे मूर्छित और जड़ कर दिया था। इस मानसिक संघर्ष और व्यथा में उसकी चेतना अत्यंत उग्र थी। देश को टुकड़े करने वाला प्रलय अब शांत हो गया था, परंतु उस प्रलय के भीषण भूकंप की पीड़ा उसके शरीर में सदा के लिए रह गई थी। मेरे साथ जो भी हुआ, मैं किसी का जीवन कैसे बर्बाद कर दूं? कभी उसे जान पड़ता था पाताल में गिरी जा रही है, कभी जान पड़ता था स्वर्ग की ओर उड़ जाना चाहती है। स्वर्ग और पाताल उसे अपनी अपनी ओर खींचकर छिन्न भिन्न कर देना चाहते थे। वह स्वयं भी चाहती थी उसका शरीर छिन्न भिन्न हो जाए, उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े हो जाएं और आंधी में पत्तों की तरह उड़ जाएं, उड़कर नाथ के चरणों की धूल बन जाए। नाथ ने बहुत संकोच से हिचकते हुए उसके सामने प्रस्ताव रख दिया था। तुमने कहा था समय आने पर तुम्हारे विवाह के विषय में मैं ही निर्णय करूंगा। मेरी आयु अधिक न लगे तो मुझसे विवाह करना स्वीकार करोगी? तारा नाथ के कपड़े धोती हुई पकड़ी गई थी। नाथ ने उसकी बाहाँ पकड़कर गुसलखाने से खींचा तो स्नेह और मान की मूढ़ता में वह रुकते रुकते नाथ के सीने पर गिर पड़ी थी। उस घटना की स्मृति से वह एक पल भी मुक्ति नहीं पा सकी थी। उस पृष्ठभूमि में नाथ का ऐसा प्रस्ताव बिल्कुल अप्रत्याशित भी नहीं था, परंतु नाथ का प्रस्ताव सुनकर तारा की गर्दन झुक गई। तारा की बैठक में उसके सामने नाथ ही था। दोनों का आमने सामने बिल्कुल चुप जड़वत बैठे रहना नाथ को उचित नहीं लग रहा था। उसने प्यार से भरे स्वर में पूछ लिया, कुछ भी नहीं बोलोगी? तारा को इतनी जोर से रुलाई आ गई थी कि उसे उठकर अपने कमरे में चली जाना पड़ा। वह नाथ को उत्तर देने के लिए रुलाई रोकने का प्रयत्न कर रही थी। उसे पता ही नहीं लगा कितना समय बीत गया। संयत होकर बाहर आई तो नाथ जा चुका था। खिड़की से बाहर नजर गई तो सब और बिजली का प्रकाश हो चुका था। तारा बहुत देर तक रोती रही। तारा अपनी अभद्रता के प्रति ग्लानि से धरती में गड़ गई। सोचा अभी फोन करके क्षमा मांग ले। फोन पर हाथ रखा तो फिर आंसू बह आए। डर गई, बात नहीं कर पाएगी। फोन से हाथ खींच लिया। तारा ने रात दस बजे दृढ़ निश्चय करके बैठक के दरवाजे बंद कर लिए। फोन पर नंबर मिलाया। आंसू बहते जा रहे थे, पर वह होठों को दांतों से दबाई थी।
मैं तारा कहते ही हिचकी आ गई, पर उसी सांस में कह दिया, क्षमा कीजिए, मैं विवाह के योग्य नहीं हूँ। तारा केवल इतनी ही बात कह देना चाहती थी, परंतु नाथ ने तुरंत पूछ लिया, क्या मतलब, ऐसा क्यों कहती हो? ठीक कहती हूँ, क्षमा कीजिए, ऐसी ही बात है। तारा ने बहुत यत्न किया, परंतु नाथ को उसके रोने का आभास मिल गया था। इस समय फ़ोन रख दो, मैं वहीं आकर बात करूँगा। तारा फिर अपने पलंग पर लेटकर आंचल में मुंह दबाए रोने लगी। चाहती थी अपने शरीर को आंसुओं से गला गला कर बहा दे। पूर्ण देई विस्मित थी, लड़की को क्या हो गया है? अवश्य कोई बहुत विकट पीड़ा होगी। तारा ने खाने से भी इनकार कर दिया था। पूर्ण देई बार बार हाल पूछने आ जाती थी। तारा ने चिढ़ कर अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। दूसरे दिन तारा की अवस्था ऐसी थी कि उसे दफ्तर से छुट्टी ले लेनी पड़ी। तारा का मस्तिष्क निरंतर चकरा रहा था। नाथ को कैसे उत्तर देगी? सच्चाई और स्पष्टता के अतिरिक्त दूसरा कोई उपाय नहीं था। रविवार प्रातः आठ बजे ही नाथ का फोन सुना। बहुत प्यार और अधिकार से उसने कहा, तारा, इस समय सुविधा हो तो मैं आऊं? तुम्हारी हाथ सुनने के लिए बहुत व्याकुल हूँ। डॉक्टर साहब, यहाँ ठीक नहीं रहेगा, तारा ने बहुत तटस्थ स्थिर स्वर में कह दिया। नौ साढ़े नौ तक वहाँ ही आ जाऊंगी। सात वर्ष पूर्व तारा के मन में बार बार आता था, आत्महत्या कर ले। उस समय उसने अपनी प्रताड़ना की थी। इस प्रकार कायरता से क्यों मर जाए? जब समय आएगा मरने से भी नहीं डरेगी। तारा अपनी गाड़ी में नाथ के बंगले की ओर जाते समय सोच रही थी, आज वह समय आ गया है। इस समय वह अपने आप को बिल्कुल शांत रखना चाहती थी। तारा को देखकर नाथ को विस्मय हुआ। तारा की निरंतर मुस्कान गायब थी। वह पीली सफ़ेद मोम की मूर्ति स्वप्न में चलती सी लग रही थी। नाथ ने ड्राइंग रूम में नहीं, अपने दफ्तर में समीप कुर्सी पर बैठाया। तारा कुर्सी की बाह पर कोहनी टिकाकर मुट्ठी पर ठोड़ी रखे आंखें झुकाई हुई थी। नाथ ने तारा को दो पल सांस लेने का अवसर देकर आर्द्र स्वर में पूछ लिया, विवाह के योग्य न होने का क्या मतलब, बताओ तो सही। तारा ने आंखें झुकाए तुरंत उत्तर दिया, मैं रुग्ण शरीर हूँ। शब्द उसके होठों पर ही रखे हुए थे। क्या मतलब, कैसा रोग? नाथ के माथे पर विस्मय के तेवर पड़ गई। तारा ने उसी प्रकार निश्चल आंखें झुकाई निसंकोच उत्तर दिया, आपको बता चुकी हूँ, आपसे कभी झूठ नहीं बोली, नहीं छिपाया। क्या बता चुकी हो? नाथ का विस्मय और बढ़ गया। आपको बताया था। तारा ने गले का अवरोध निकला।
बन्नी हाथे के मकान में आग लगा दी जाने के बाद भागी थी तो तारा ने फिर घूंट भरा। गली में से एक गुंडा मुझे उठा ले गया था। नाथ कुछ पल चिंता में चुप रह गया। फिर गहरी सांस लेकर उसने पूछा, यह कैसे संभव है? इतने वर्ष हो गए, कैसे ख्याल हुआ? तारा वैसे ही मुट्ठी पर ठोड़ी टिकाए, निश्चल आंखें झुकाए, सांस लेने के लिए रुक रुक कर, परंतु दृढ़ निश्चय से कहती गई, मुझे कभी कभी बहुत ही सूक्ष्म कष्ट अनुभव हुआ है। ऐसा था तो तुमने इलाज क्यों नहीं कराया? सन सैंतालीस में मर्सी के साथ रहती थी तो ठीक से समझती नहीं थी। उसने बात करने का यत्न किया था। उसने अविश्वास से कह दिया था, यह संभव नहीं है, कुमारी को वैसा कष्ट नहीं हो सकता, भ्रम है। वे सब लोग मुझे कुमारी ही समझते रहे हैं। उन बातों की सफाई कैसे देती? इलाज के लिए इतनी लांछना और अपमान कैसे उठाती? मर्सी ने रोग के विषय में कहा था, बरसों शरीर में छिपा रह सकता है, कभी सहसा भड़क भी सकता है। सोच लिया था, जब वैसी स्थिति आएगी तो लांछना और अपमान उठाने के बजाय आत्महत्या कर लूँगी। तारा ने दृढ़ता से अपना कर्तव्य निभा दिया था। उठकर चली जाना चाहती थी, परंतु शरीर ने साथ नहीं दिया। जितना निश्चय और साहस संचय करके आई थी, उसका उपयोग कर चुकी थी। नाथ कई पल फर्श की ओर देखता चुप रहा। फिर उसने तारा की ओर आंखें उठाई। बहुत स्पष्ट स्वर में बोला, ठीक है, जो रोग कुमारी को नहीं हो सकता उसका इलाज कुमारी नहीं करा सकती, लेकिन मेरा अधिकार और कर्तव्य है कि अपनी पत्नी का इलाज करवाऊं। मिसेज नाथ को इलाज कराना पड़ेगा। तारा का शरीर कांप जाने से कोहनी कुर्सी की बाह पर से फिसल गई। नाथ ने उठकर तारा की सहायता के लिए उसके कंधों को सहारा देना चाहा। तारा ने मुख आंचल में छिपा लिया था। नाथ के स्पर्श से वह बहुत जोर से कांप उठी। नाथ ने समझा तारा को असुविधा अनुभव हुई है। उसने हाथ हटा लिए, पल भर सोचा और फिर वैसे ही निश्चय से कहा, तुम न चाहो तो मेरे साथ कभी न रहना, पर जब तक तुम्हारा इलाज नहीं हो जाता तुम मिसेज नाथ हो। यहाँ इलाज कराने में संकोच है तो मुंबई में व्यवस्था हो सकती है। वहाँ भी नहीं चाहती हो तो मैं तुम्हें इंग्लैंड ले जा सकता हूँ, वियना ले जा सकता हूँ। इस क्षण से ही तुम मिसेज नाथ हो। तुम मुझे अपना अभिभावक स्वीकार कर चुकी हो। यह मेरी आज्ञा है। तुम चाहो तो अगले सप्ताह या किसी भी दिन अदालत में या जहाँ जैसे चाहो विवाह की रस्म पूरी की जा सकती है।
नाथ फिर कुर्सी पर बैठ गया। कई मिनट सोचता रहा। तारा चेहरे से आंचल नहीं हटा सकी। नाथ ने पूछ लिया, अब भी तुम्हें कुछ कहना है? तारा कुर्सी से उठी, नाथ के पाँव के समीप गिर सी पड़ी। नाथ ने खड़े होकर उसे उठाना चाहा। तारा नाथ के घुटनों पर सिर दबाकर लिपट गई और फफक फफक कर रो पड़ी।